Hello friends, welcome back to PC Study channel. Friends, आज हम लोग जो है Bihar board 12th Hindi objective का तीसरा क्लास करने जा रहे हैं और हम लोगों ने जो है हिंदी ऑब्जेक्टिव्स का दो क्लास अभी तक कंप्लीट कर लिया है, राइट। और जो है ये दो क्लास आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जा कर के वहाँ से देख सकते हैं। और, और हम लोगों ने जो है फिजिक्स का अभी तक जो है यहाँ पे चार क्लास कंप्लीट कर लिया है और केमिस्ट्री का तीन क्लास कंप्लीट किया है, राइट। और बायोलॉजी का भी क्लास आएगा और मैथ का भी आएगा और हिंदी का भी आएगा, राइट। तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिए। और आप लोगों को पता होगा कि यहाँ पे thirty five questions, sorry, fifty percent जो है ऑब्जेक्टिव यहाँ पे कर दिया गया है बिहार बोर्ड से, और इसलिए जो है बहुत इंपॉर्टेंट है ऑब्जेक्टिव्स, राइट। और इसलिए हम लोग जो है स्टार्ट किया है हम लोगों ने जो है ऑब्जेक्टिव्स का सीरीज, और सारे सब्जेक्ट्स में आपको ऑब्जेक्टिव्स यहाँ पे मिलेगा, राइट। और हम लोगों ने जो है यहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में टोटल वन थाउजेंड, वन थाउजेंड करके हम लोगों ने जो है ऑब्जेक्टिव्स कवर करने के लिए सोचा है, राइट, जिससे एक भी क्वेश्चंस आपका जो है इससे बाहर नहीं जाएगा। आपको करना क्या है, सारा वीडियोस को देखना है, जितना भी वीडियोस आता है सारा वीडियोस को आपको देखना है। और हम लोगों ने पर क्लास में जो है थर्टी फाइव क्वेश्चंस को ही कवर किया है, क्योंकि आ, और यदि इसमें कवर करते एक क्लास में तो जो है यहाँ पे लॉन्ग वीडियो हो जाता और आप जो है कंटिन्यूसली नहीं देख पाते, इसलिए जो छोटा-छोटा ही वीडियो यहाँ पे आपको मिलेगा। और जो है हिंदी, इंग्लिश और मैथ में हम लोग जो है फिफ्टीन हंड्रेड ऑब्जेक्टिव्स कवर करने वाले हैं। इंग्लिश का फिफ्टीन हंड्रेड, हिंदी का फिफ्टीन हंड्रेड, मैथ का फिफ्टीन हंड्रेड, राइट, हिंदी का फिफ्टीन हंड्रेड और मैथ का फिफ्टीन हंड्रेड। तो जिसमें सौ ऑब्जेक्टिव्स आएंगे और फिफ्टी आपको सॉल्व करने होंगे, उसमें हम लोग जो है यहाँ पे फिफ्टीन हंड्रेड ऑब्जेक्टिव्स कवर करने वाले थे। बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, सारा क्वेश्चन जो है आपका इससे आ जाएगा, राइट। और आज हम लोग जो है हिंदी का तीसरा क्लास करने जा रहे हैं और इसमें थर्टी फाइव क्वेश्चंस को कवर करेंगे, राइट। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो और यदि आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको सारा सीरीज देखना है और सारा सीरीज आप तभी देख पाओगे जब आप चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे, राइट। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको अभी बहुत सारा जो है वीडियोस आने वाला है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इंग्लिश सारे का, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पे, यहाँ बोल रहा है गजानन माधव मुक्तिबोध अपने रचनात्मक जीवन में किन दो प्रधान वैश्विक विचारधाराओं के संसर्ग में आए, ठीक है। तो आपको बताना है कि इसका क्या होने वाला है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन का ऑप्शन नंबर क्या सही होगा आप लोग बताइए। तो इसका जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो है सी, राइट, प्रयोगवादी एवं प्रभाववादी। क्या होगा, प्रयोगवादी एवं प्रभाववादी। तो अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सेवेंटी की ओर।
तो बोल रहा है यहाँ पे नील जल में या किसी की गैर किसी की गौर झिलमिल देह जैसे हिल रही हो, राइट। यह पंक्ति जो है ये एक पंक्ति है, राइट। यह पंक्ति किस कविता शीर्षक से लिया गया है ये आपको बताना है, ठीक है। तो सेवेंटी नंबर का क्या सही होगा आप लोग बताइए। सेवेंटी नंबर का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number B, right, Usha, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सेवेंटी वन की ओर। तो क्या बोल रहा है आप लोग ध्यान से देखिएगा। चंद्रधर शर्मा गुलेरी किसके अभिभावक बनकर मेयो कॉलेज अजमेर में आए, राइट। बुक से क्वेश्चन है। तो सेवेंटी वन का जो सही होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे सही होने वाला है सी, खत्री के नाबालिग राजा जय सिंह के, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू की ओर। बोल रहा है बातचीत शीर्षक निबंध के अनुसार रस का समुद्र किनकी बातचीत में उमड़ा चला आता है। तो आपको बताना सेवेंटी टू का क्या होने वाला है। सेवेंटी टू का जो सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, राइट, दो पुरुषों की बातचीत में। क्या होगा? दो पुरुषों की बातचीत में। आपको स्टोरी पढ़ना होगा, राइट, जिससे यहाँ पे सारा क्वेश्चंस कवर कर पाओगे। और नहीं भी स्टोरी पढ़ोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट आपको ये वीडियोस को अच्छे से देखना है और क्वेश्चंस को एक दो बार रिपीट कर लेना है, राइट, जिससे क्वेश्चंस यहीं पे आपको याद हो जाए, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री की ओर। बोल रहा है उसने कहा था शीर्षक कहानी में यह किसने आ, किसने की उद्यमी उठ सिगरी में कोले डाल, राइट। ये आपका जो है पंक्ति लिया गया कहीं से, आपको बताना इसका क्या होगा। सेवेंटी थ्री का जो सही होने वाला है वो होने वाला option number A, right, Wazir Singh, Wazir Singh, right. चलिए अब बढ़ते हैं, ये किसने कहा था, ये पंक्ति जो है किसने कहा था, यहाँ देखते हैं क्वेश्चन लिखा है उसने कहा था, मतलब किसने कहा था, वजीर सिंह ने कहा था, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर की ओर। बोल रहा है जयप्रकाश नारायण मार्क्सवादी कब बने। जयप्रकाश नारायण जो है मार्क्सवादी कब बने ये आपको बताना है। तो सेवेंटी फोर का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर ए 1922, कब हुआ था, 1922 में, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सेवेंटी फाइव की ओर। तो सेवेंटी फाइव क्या बोल रहा है आप लोग ध्यान से देखिएगा। बोल रहा है जयप्रकाश नारायण का पुकार का नाम क्या था, ठीक है, जयप्रकाश नारायण का पुकार का नाम क्या था ये आपको बताना है। सेवेंटी फाइव का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, बाउल, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स की ओर। बोल रहा है अर्धना अर्धना अर्धनारीश्वर, राइट, अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ हिंदी साहित्य की कौन विद्या है, राइट। तो ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 76 का क्या सही होगा आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर 76 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर बी निबंध, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 77 की ओर। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, बचपन में खेलने के लिए सच्चिदानंद हरिनंद वात्स्यानन वात्स्यायन आयज्ञ ने कौन सा नाटक लिखा है, राइट, ये आपको बताना है। आज्ञ ने कौन सा नाटक लिखा आपको ये बताना है। तो इसका जो सही होने वाला 77 का वो होने वाला यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, राइट, ब्रज भाषा। किसमें लिखा था? ब्रज भाषा में। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 78 की ओर। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, रोज शीर्षक कहानी में मालती मिट्टी का बर्तन गर्म पानी से क्यों धो रही थी, राइट। तो इसका क्या होगा आप लोग बताइएगा। आपको जो है आ, स्टोरी और पोएट्री दोनों पढ़ना है अच्छे से, ठीक है, जिससे ये सब क्वेश्चंस आपका कवर हो पाएगा, राइट। बाकी आपको वीडियोस भी अच्छे से देखना है। तो 78 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो है सी, पानी रखने के लिए, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 79 की ओर। बोल रहा है भगत सिंह का जन्म कब हुआ? भगत सिंह का जन्म कब हुआ ये आपको बताना है। तो 79 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए, 28 सितंबर 1907। कब हुआ था? 28 सितंबर 1907 ईस्वी को, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 80 की ओर। बोल रहा है प्रेम की पीर के कवि कौन हैं, राइट। प्रेम की पीर के कवि कौन है ये बताना आपको, ठीक है। तो 80 नंबर का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, धनायन, सॉरी घनायन, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 81 की ओर। बोल रहा है हिंदी में वचन के कितने प्रकार हैं? हिंदी में वचन के कितने प्रकार हैं ये आपको बताना है। तो 81 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, राइट, 2। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 82 की ओर। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है आप लोग ध्यान से देखिएगा। बोल रहा है तीर से बाघ मार दिया किस कारक का उदाहरण है? तीर से बाघ मार दिया किस कारक का उदाहरण है ये आपको बताना है। तो 82 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, कारण, सॉरी करण। कौन सा कारक है? करण कारक है। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 83 की ओर। बोल रहा है यह मेरा छोटा भाई सौरभ है, किस सर्वनाम का उदाहरण है यह आपको बताना है। तो 83 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पे जो है ऑप्शन नंबर सी, संबंधवाचक। कौन सा सर्वनाम है? संबंधवाचक सर्वनाम है, राइट।
चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 84 की ओर। बोल रहा है सब धन कौन सा विशेषण है? सब धन कौन सा विशेषण है ये आपको बताना है। तो 84 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, गुणवाचक सर्वनाम, सॉरी गुणवाचक विशेषण है, गुणवाचक विशेषण है, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 85 की ओर। बोल रहा है क्रिया में कितने भेद होते हैं, क्रिया में कितने भेद होते हैं ये आपको बताना है। तो 85 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, क्रिया में कितने भेद होते हैं, दो भेद होते हैं, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 86 की ओर। बोल रहा है वह जाएगा किस काल का उदाहरण है? जाएगा मतलब वो जो है यहाँ पे भविष्यत काल में आएगा, राइट। ऑप्शन नंबर डी क्या होगा इसका? ऑप्शन नंबर डी भविष्यत काल में आएगा, मतलब वह जाएगा, गया नहीं है या फिर जा नहीं रहा है, ये जाएगा, इसका मतलब भविष्यत काल में आएगा, ठीक है। आपने पढ़ा होगा काल, भूतकाल, भविष्यत काल, वर्तमान काल, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 87 की ओर। बोल रहा है पगड़ी शब्द जो है वो क्या है, ये आपको बताना है। 87 पगड़ी शब्द क्या है? पगड़ी शब्द जो है देशज शब्द है। क्या है? पगड़ी जो है वो देशज शब्द है, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 88 की ओर। बोल रहा है जिन शब्दों का खंड सार्थक ना हो उसे क्या कहते हैं? जिन शब्दों का खंड सार्थक ना हो उसे क्या कहते हैं, ये आपको बताना है। तो 88 का जो सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी, रूढ़, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 89 की ओर। बोल रहा है विनय शब्द में उपसर्ग क्या है? विनय जो है, विनय जो शब्द है उसमें उपसर्ग क्या है ये आपको बताना है, राइट। तो 89 का जो सही होगा वो होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा, वी, राइट. चलिए अब बढ़ते हैं 90 की ओर। बोल रहा है वंदना शब्द में प्रत्यय क्या है? वंदना, वंदना शब्द में प्रत्यय क्या है ये आपको बताना है। तो 80 नंबर का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर डी, राइट। प्रत्यय में क्या होता है ना, आपको ध्यान रखना होता है कि लास्ट में आप क्या बोल रहे हैं, जैसे वंदना, अना, लास्ट में क्या बोला आपने, वंदना, दना, अना, ठीक है। तो लास्ट का वर्ड आपको गौर करना है, देन वही प्रत्यय होगा। तो इसका क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, अना, वंदना, अना, अना जो है वो आपका इसका प्रत्यय हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 91 की ओर। बोल रहा है अधिनायक शीर्षक कविता किस कविता संग्रह से ली गई है? अधिनायक शीर्षक कविता किस कविता संग्रह से ली गई है ये आपको बताना है। तो 89 सॉरी 91 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पे जो है, आप लोग बताइए क्या सही होगा। 91 का सही होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, आत्महत्या के विरुद्ध। क्या होगा? आत्महत्या के विरुद्ध, ऑप्शन नंबर डी सही होगा, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 92 की ओर। बोल रहा है एक लेख और एक पत्र शीर्षक पाठ क्या है, राइट, आपको ये बताना है। 92 का क्या सही होगा आप लोग बताइए।
92 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी सही होगा, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 93 की ओर। तो 93 क्या बोल रहा है, भगत सिंह के पिता का नाम क्या था, ये आपको बताना है। भगत सिंह के पिता का नाम क्या था वो आपको बताना है। तो भगत सिंह के पिता का नाम था सरदार किशन सिंह। क्या था? सरदार किशन सिंह, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 94 की ओर। बोल रहा है ओ सदा नीरा शीर्षक के पाठ के अनुसार सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी की बाढ़ बाढ़ का दृश्य जिन्होंने देखा है उन्हें रामचरितमानस में किसके क्रोध रूपी नदी का बाढ़ याद आई होगी, राइट, ये आपको बताना है। तो 94 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, कैकई के, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 95 की ओर। बोल रहा है ओ सदा नीरा पाठ के अनुसार गांधी जी ने आश्रम विद्यालय कहाँ स्थापित किया था? तो 95 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, राइट। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 96 की ओर। बोल रहा है मोहन राकेश किस आंदोलन के प्रमुख हस्ताक्षर थे? मोहन राकेश किस आंदोलन के प्रमुख हस्ताक्षर थे, ये आपको बताना है। तो 96 का जो है सही होने वाला है ऑप्शन नंबर ए, नई कहानी आंदोलन के, नई कहानी आंदोलन के, राइट। आपको जो है कहानी और कविता दोनों को ध्यान से पढ़ना है बुक में, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 97 की ओर। बोल रहा है सिपाही की माँ शीर्षक पाठ में हड्डियों का चलता फिरता ढांचा कौन है, ये आपको बताना है। तो 97 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है option number B, right, Dinu Kumar. Option number B सही होगा, दीनू कुमार, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 98 की ओर। बोल रहा है आलोचना त्रैमासिक के प्रधान संपादक कौन थे, राइट। तो इसका क्या होगा आप लोग बताइए। 98 का, 98 का जो सही होने वाला है वो होने वाला ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, नामवर सिंह। क्या होगा? नामवर सिंह। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 99 की ओर। बोल रहा है प्रगीत और समाज शीर्षक पाठ के अनुसार आचार्य रामचंद्र शुक्ल के काव्य सिद्धांत के आदर्श कौन, सॉरी आदर्श क्या थे, ये आपको बताना है। तो 99 का जो सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, प्रबंध काव्य। क्या होगा? प्रबंध काव्य। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 100 की ओर। बोल रहा है जूठन शीर्षक आत्मकथा में स्कूल के हेडमास्टर का नाम क्या था, ये आपको बताना है। तो 100 का जो सही होने वाला है वो होने वाला है ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए, कलीराम, राइट। तो आज के क्लास में इतना ही क्वेश्चन रहने देते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग जो है यहाँ पे नेक्स्ट क्लास में करेंगे, राइट। और आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और अभी तक जो है हिंदी का जितना भी क्लास कंप्लीट हुआ है सारा क्लास आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, राइट। वहाँ से आप प्रीवियस ईयर का क्लास ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि सारा कंप्लीट होने के बाद ही आप हंड्रेड परसेंट प्रिपरेशन कर पाओगे। और नेक्स्ट जितना भी वीडियोस आएगा मैथ का और यहाँ पे जो है आपका बायोलॉजी का, हिंदी का, इंग्लिश का, राइट, मतलब जो भी क्वेश्चंस और जो भी यहाँ पे वीडियोस आने वाला है, जो भी क्लास आगे होने वाला है, सारे का वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिलते जाएगा, राइट। आप सारा वीडियो जरूर देखिएगा। और फिजिक्स, केमिस्ट्री में हिंदी का और आगे जो भी क्लास आएगा वो भी आपको प्लेलिस्ट में देखने के लिए मिलेगा, राइट। प्लेलिस्ट में जरूर जाइएगा और वहाँ पर जाकर के सारा वीडियो देखिए, जिससे आपका स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक सारा क्वेश्चन कवर हो पाए, राइट। और जानते हो आप लोग कि कितना इम्पोर्टेंट है, आ, क्योंकि जो है फिफ्टी परसेंट ऑब्जेक्टिव है। यदि आप सब्जेक्टिव कोई कारण बस नहीं भी बनाते हो तो भी आप जो है यहाँ पे फिफ्टी परसेंट ऑब्जेक्टिव रखा गया है, तो सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्टिव से पास कर सकते हो। और इसमें एडवांटेज ये है कि यदि आप सब्जेक्टिव्स बनाते हो, राइट, तो आपको जो है यहाँ पे जैसे मानो कि पाँच नंबर का क्वेश्चन कवर किया आपने, सॉल्व किया, तो आपको थ्री या फोर मार्क्स दिए जाएंगे, थ्री या फोर से ज़्यादा नहीं मिलेगा, ठीक है। और यही आप यदि ऑब्जेक्टिव कवर करते हो, मानो ऑब्जेक्टिव आपने जो है चार ऑब्जेक्टिव सही से बनाया था, आपको चार में चार मार्क्स मिलेगा। तो यही यहाँ पे बेनिफिट्स है, राइट। यहाँ से नंबर आप अच्छा खासा कैरी कर सकते हो, इसलिए आपको जो है ऑब्जेक्टिव को अच्छे से प्रैक्टिस और जो है पढ़ के जाना है, राइट। तो आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, बाकी मिलते हैं इस वीडियो में। और वीडियोस पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इसके बाद जितने भी अभी वीडियोस आने वाला है हर एक सब्जेक्ट का ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चंस, राइट, तो वो आप यहाँ पे देख पाओगे और सारा वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, राइट। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, बाकी मिलते हैं इस वीडियो में। तो thank you for watching this video.